Assalamu alaikum students. I hope all of you are fine. Now come to your lecture. It's your lecture of general knowledge, वाकफ़ियत आमा, क्लास थ्री। आज हम लोग पढ़ेंगे बाब नंबर एक, हम इसकी रिवीजन करेंगे। ये आपका मंथली टेस्ट में चैप्टर है, ठीक है। बाब नंबर एक क्या है? सूरज। सूरज क्या है? It is a star, it is made up of hot gases. सूरज से हमें क्या क्या फ़ायदा होता है? हमें सूरज से गर्माई मिलती है, हमें सूरज से रोशनी मिलती है। Look at this. This is a picture of a solar system. Nizam Shamsi. Nizam Shamsi क्या है? It is a system in which the all the planets are revolving round the sun, जिसमें सूरज के इर्द गिर्द सारे सियारे जो हैं वो अप, अपने अपने ऑर्बिट में घूम रहे होते हैं, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं? निज़ाम शमसी। अब आप देखो, हम लोगों ने ये चैप्टर जो है इसको हम लोगों ने क्लास में भी पढ़ा हुआ है। अब हम सबको पता है कि इस पूरे यूनिवर्स में ना सिर्फ ज़मीन है, ना ही सिर्फ सूरज है, इसके अलावा भी बहुत से अनगिनत जो है वो अजसाम अजसाम हैं, जिसमें सूरज, ज़मीन और ये सियारे ये सब हैं, ठीक है। और जो ज़मीन है वो सूरज के गिर्द जो होती है वो अपने मदार में, जिसको हम लोग ऑर्बिट कहते हैं, मदार में घूमती है, जिससे मौसम बनते हैं। और ज़मीन अपने महवर में, एक्सिस में गर्दिश कर रही होती है। जब ज़मीन गर्दिश करते करते सन के सामने आती है तो वहाँ पर क्या होता है? दिन होता है। और जो उसकी बैक साइड होती है जिसमें जो सन के सामने नहीं होती, वहाँ पर क्या हो जाता है? रात हो जाती है। तो वो वाला हिस्सा जो ज़मीन का सूरज के सामने होता है, तब आप सब स्कूल आए होते हो। क्यों? क्योंकि वहाँ पे क्या होता है? डे टाइम। और जब जो उसका बैक हिस्सा मतलब जो कि सन से दूर होता है, तो उस टाइम हम सो रहे होते हैं आराम से, क्योंकि उस टाइम क्या होती है? रात। और सूरज और जो ज़मीन है हमारी वो गर्दिश कर रही होती है, सूरज अपनी ही जगह पे होता है, ठीक है। और जो हमारा जो ज़मीन है वो अपने मदार में, अपने ऑर्बिट में जो एक चक्कर सन के इर्द गिर्द, सूरज के इर्द गिर्द लगाती है, वो कितने आ, कितने टाइम में लगाती है? एक साल, जिसमें कितने डेज़ होते हैं? 365 डेज़। और ज़मीन अपने एक्सिस पे, मीन अपने महवर पे एक चक्कर लगाती है एक दिन में। आपने देखा है ना, एक चक्कर लगाया, जब वो दिन सूरज के सामने है तो वहाँ पर दिन है, और जब वो सूरज से दूर है तो वहाँ पर रात है। तो वो कितना टाइम लगाती है? एक दिन। लुक एट दिस, इसमें क्या है, हमारा सू, जो सूरज है वो दरमियान में होता है, और जो हमारी अर्थ है, हमारी ज़मीन है, वो उसके इर्द उसके इर्द गिर्द अपने मदार में, ये देखो बेटा, ये जो इसमें आप लोग देखो, कि यहाँ पर ये जो ये है ना, ये ऑर्बिट, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, मदार, मतलब इसी पाथ के ऊपर जो होता है ना, जो हमारी अर्थ है वो सूरज के इर्द गिर्द रिवॉल्व कर रही होती है। अब आप देखो कि आज जब हमारी अर्थ जो है, आप सब इज्यूम करो या आप लोग हो, ठीक है, प्यारी प्यारी सी गर्ल्स हैं, ठीक है, आप लोग देखो कि यहाँ पर जो अर्थ का जो, जो अर्थ बिल्कुल सन के फेस कर रही होती है, मतलब बिल्कुल सन के सामने होती है, वहाँ पर क्या होता है, डे टाइम होता है। वहाँ पर क्या होता है, डे टाइम होता है। यहाँ पे आप देखो, ये बिल्कुल ये देखो आप लोग, ठीक है, वहाँ पे डे टाइम होता है। अब हम लोग पढ़ेंगे कि हमारा, हमारा जो होता है वो sunrise, noon and sunset, mean सुबह जब सूरज निकलता है और फिर उसके बाद दोपहर होती है और उसके बाद जो होता है उसके बाद क्या होता है, शाम हो जाती है, ठीक है, सूरज गुरूब हो जाता है। सूरज गुरूब नहीं होता, असल में हमारी ज़मीन गर्दिश कर रही होती है। आप लोग देखो पहले ईस्ट से क्या होता है, कहाँ से सूरज तुलू होता है, ईस्ट से, ठीक है, ईस्ट से क्या होता है, मशरिक से क्या होता है, सूरज तुलू होता है और, और गुरूब कहाँ होता है, मगरिब में। और जब यहाँ पे आप लोग देखो कि आहिस्ता आहिस्ता जो ज़मीन है ना वो अपने एक्सिस पे मूव कर रही होती है, जैसे जैसे वो एक्सिस पे मूव कर रही होती है टाइम चेंज हो जाता है। पहले सुबह सुबह आ, मतलब आ, दिन चढ़ जाता है, उसके बाद क्या होता है दोपहर हो जाती है और फिर शाम हो जाती है और उसके बाद रात हो जाती है। तो ये सब, ये सब कैसे होता है, by the movement of our earth. ये जो ज़मीन अपने मदार में और मदार में और, और अपने महवर में जो गर्दिश कर रही होती है, ये सारी मूवमेंट्स जो होती हैं वो उसमें होती हैं। और सूरज का तुलू और गरूब होना, सूरज का तुलू और गरूब, हम अक्सर कहते हैं सूरज तुलू हो रहा है और हम कहते हैं सूरज गरूब हो रहा है। असल में ऐसा नहीं होता, असल में ये होता है कि सिर्फ़ और सिर्फ हमारी ज़मीन जो होती है ना वो गर्दिश कर रही होती है। जब वो सूरज के बिल्कुल सामने आ जाती है तो वहाँ पे दिन चढ़ जाता है, और जब उसकी बैक साइड हो जाती है सूरज की तरफ, उस मतलब हमारी अर्थ की जो साइड बैक होती है, मतलब सूरज से दूर होती है, तो वहाँ पर क्या हो जाती है, रात हो जाती है, वहाँ पर सूरज गुरूब होने लग जाता है आहिस्ता आहिस्ता। तो ऐसा नहीं होता कि सूरज मूव कर रहा है, नहीं, हमारी अर्थ जो होती है ना वो बहुत हल्के से ना अपने अपने जो होते हैं ना मदार में, अपने महवर में गर्दिश कर रही होती है। अब हम लोग पढ़ेंगे बुनियादी सिमतें। हम लोगों ने पढ़ा था how many directions are there, there are four directions. तो बुनियादी सिमतें कितनी हैं, चार। और सिमतों को मालूम करने के लिए हम जो आला इस्तेमाल करते हैं उसको कहते हैं कुतुब नुमा। अब हम लोग इसमें पढ़ेंगे हमारी कि इसमें जो है चार सिमतें कौन सी हैं, शुमाल, जनूब, मशरिक, मगरिब। शुमाल मीन नॉर्थ, जनूब साउथ, मशरिक ईस्ट, मगरिब वेस्ट। और इसको मतलब हमारे अपनी डायरेक्शन सिमतें फाइंड करने के लिए हम लोग कौन सा आला इस्तेमाल करते हैं, कुतुब नुमा। कौन सा आला इस्तेमाल करते हैं, कुतुब नुमा। I hope all of you understand this. Do reading of page number one and two. Take care, goodbye.